तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं box model के बारे में कि ये काम कैसे करता है और इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैं करता हूँ एक डिव बना लेता हूँ और उसको क्लास दे देते हैं कोई बॉक्स। ठीक है, अब चलते हैं हम CSS में और मैं क्लास बॉक्स में कुछ साइज़ दे देता हूँ, लाइक विड्थ दे देते हैं हम यहाँ पे 200 पिक्सल, या मैं इसको 100 ही कर देता हूँ, और हाइट करते हैं 100 पिक्सल, और कुछ कलर डालते हैं, बैकग्राउंड कलर रेड, और बॉर्डर भी डाल देते हैं 10 पिक्सल सॉलिड, और अब कुछ पैडिंग भी दे देते हैं, पैडिंग दे देते हैं हम 150 पिक्सल चलेगा। ठीक है, अब देखो जैसे मैंने इसको सेव करा तो क्या क्या आया यहाँ पे, विड्थ आई, बैकग्राउंड कलर आया। देखो मैं आपको इसको बंद कर देता हूँ। अब देखो विड्थ आई, अभी पैडिंग और बॉर्डर नहीं डाला है, अब मैं पैडिंग और बॉर्डर ऑन कर देता हूँ। ठीक है, तो अब पैडिंग और बॉर्डर भी आया। तो जितनी हमने इसके अंदर विड्थ डाली, बॉर्डर डाला, पैडिंग डाला, उसके हिसाब से इसने साइज़ अपना इंक्रीज़ कर दिया। विड्थ हाइट का साइज़ तो था ही, और बॉर्डर और पैडिंग का साइज़ भी इसने ले लिया। तो इस बॉक्स को जो अभी आप देख रहे हो, इसे इसमें box-sizing जो अभी चल रही है वो है content-box। मैं आपको एक काम करता हूँ, इंस्पेक्ट करके दिखाता हूँ जिससे ज़्यादा अच्छे से समझ में आ पाएगा। देखो ये जो बाय डिफ़ॉल्ट होती है बॉक्स, हमारे पास प्रॉपर्टी होती है एक box-sizing, उसके अंदर दो वैल्यू हमारे पास, border-box और content-box। तो by default box-sizing content-box पे चलती है। ठीक है, अभी इसे देखो कोई फर्क नहीं पड़ा है, तो content-box पे भी ये बाय डिफ़ॉल्ट चल रही है। अब देखो समझने के लिए मैं कैसे बताता हूँ कि जो विड्थ और हाइट है वो कितनी थी, हंड्रेड हंड्रेड पिक्सल। अब ऐसे ही इसका बॉर्डर कितना था, 10 पिक्सल, तो देखो उसने 10 पिक्सल साइज़ लिया और 50 पिक्सल उसकी कितनी थी, पैडिंग, तो चारों तरफ से देखो पैडिंग आ गई। तो टोटल साइज इसका कितना हुआ कैलकुलेट करते हैं। विड्थ कितनी थी, 100 पिक्सल, 100 पिक्सल, पैडिंग कितनी थी, 50 पिक्सल, तो 50 पिक्सल लेफ्ट से और 50 पिक्सल राइट से, तो टोटल कितनी हो गया 100। तो 100 प्लस 100 200, और बॉर्डर लेफ्ट से 10 पिक्सल है और राइट से भी 10 पिक्सल है, तो कितना हो गया 20, तो उनको भी ऐड कर दो, तो टोटल कितना हो गया हमारे पास थ्री हंड्रेड और सॉरी 220। इस तरीके से content-box काम करता है। ऐसे हाइट के केस में भी हाइट 100 पिक्सल है, 50 पिक्सल ऊपर पैडिंग थी, नीचे थी, तो 100 पिक्सल हो और 50 50 200 हो गया, और 10 और 10 ये, तो कितना हो गया टोटल 220। पर क्या हम कुछ ऐसा कर सकते हैं जिससे ये बिहेव, अ, content-box की तरह ना करे, मतलब जितना भी हम साइज़ दे, जो हमने विड्थ और हाइट ली है उसके अकॉर्डिंग काम करे। तो उसके लिए जो प्रॉपर्टी हमारे पास वो है box-sizing border-box। Content-box by default होती है, बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे ही बिहेव करेगा जैसे मैंने आपको बताया, चाहे आप content-box लिखो या मत लिखो, बाय डिफ़ॉल्ट ये नेचर है। पर अगर आप box-sizing border-box कर देते हो इसको, ठीक है, अगर मैंने इसको border-box कर दिया, देखो एकदम छोटा हो गया। अब हुआ क्या समझते हैं, जैसे हम बोलते हैं box-sizing border-box, तो आपने जो विड्थ और हाइट ली है ना, तो जो बॉर्डर आप पास करोगे वो विड्थ और हाइट में से रिड्यूस हो जाएगा। ऐसे ही पैडिंग जो आप दोगे वो विड्थ और हाइट में से रिड्यूस हो जाएगी, मतलब उतना ही हमेशा साइज रहने वाला है। अब इसमें थोड़ा सा एक इशू है, इशू नहीं कह सकते, फंक्शनैलिटी है, वो मैं आपको समझाता हूँ क्या है। देखो विड्थ हाइट कितनी थी, हंड्रेड पिक्सल, तो विड्थ इसकी हंड्रेड पिक्सल थी, तो पैडिंग कितनी हुई, फिफ्टी पिक्सल, राइट। तो पैडिंग फिफ्टी पिक्सल हुई और इस साइड से ही फिफ्टी पिक्सल हुई, तो टोटल कितना हो गया, हंड्रेड पिक्सल। अब ऐसे ही बॉर्डर आया, बॉर्डर कितना था, टेन पिक्सल, तो टेन और टेन कितना हो गया, ट्वेंटी। तो अभी इसका जो साइज़ बना वो बना वन ट्वेंटी पिक्सल, ठीक है। ये सब उसी के अंदर आ गया। देखो समझने के लिए करते हैं, अभी जो पैडिंग हमने बढ़ाई है इसको कम कर देता हूँ, तीस पिक्सल। अब जो इसका टोटल साइज़ है ना वो हंड्रेड ही है, सब कुछ इसके अंदर बॉर्डर भी इसी के अंदर, जो विड्थ और हाइट हमने ली हुई थी, देखो मैं आपको दिखाता हूँ ऐसे करके, ठीक है। अब मैं इसको कमेंट हटाता हूँ, फिर देखना साइज़ अभी भी उतना रहेगा, जो बॉर्डर और पैडिंग थी उसी के अंदर चली गई। अब यहाँ देखते हैं, देखो विड्थ कितनी दिखा रहा है, ट्वेंटी ट्वेंटी, क्यों? क्योंकि जो आपने पैडिंग ली हुई थी तीस, वो तीस यहाँ गई और तीस यहाँ हुई, तो टोटल कितना हो गया साठ। ऐसे ही दस बॉर्डर यहाँ गया और दस बॉर्डर यहाँ गया, तो कितना हो गया अस्सी। तो सौ में से अस्सी माइनस करोगे तो विड्थ कितनी बच गई, ट्वेंटी। जो अंदर का जो मेन पार्ट था वो अब बस ट्वेंटी पिक्सल बच गया है, और पैडिंग और बॉर्डर ने वो कर लिया। वो क्यों हो पाया है, box-sizing border-box की वजह से। अब जब भी आप कोई ग्लोबल, जैसे कि आप बूटस्ट्रैप यूज़ करते हो फॉर एग्जांपल, तो उसमें by default box sizing border box ली होती है। आप मेटरलाइज CSS use करोगे तो उसमें box sizing by default content box use होती है। ये डिपेंड करता है आप कौन सा फ्रेमवर्क यूज़ कर रहे हो, अगर आप CSS के किसी फ्रेमवर्क की बात कर रहे हो। और अगर आप खुद फर्स्ट टाइम स्टेट स्क्रैच से सब कुछ लिख रहे हो तो आप box-sizing border-box या content-box अपने अकॉर्डिंगली जैसी आपको नीड है उसके हिसाब से आप रख के कर सकते हो। तो अब समझते हैं कि क्या एक थोड़ा डिफरेंट तरीके से बिहेव करता है। हाँ देखो करता है। अब इसकी विड्थ और हाइट कितनी है, हंड्रेड हंड्रेड पिक्सल। अगर मैं इसको पैडिंग दे दूँ, मैंने कहा था कि जितनी पैडिंग देते हैं वो उसके अंदर चली जाती है, लेकिन अगर विड्थ या पैडिंग में से कोई चीज़ ज़्यादा है, मतलब साइज़ में विड्थ या हाइट कह सकते हैं, सपोज करो मैं इसको हंड्रेड पिक्सल कर दूँ, तो अब क्या होगा, अब इसने क्या करा, इसने हंड्रेड, देखो विड्थ बिल्कुल कंज्यूम कर हटा दी ना बिल्कुल ही। अब इसने क्या करा, विड्थ ली इधर से ज़ीरो कर दी, और जो पैडिंग का साइज़ था वो लेफ्ट साइड से देखो हंड्रेड है और इधर से भी हंड्रेड है, क्योंकि हमने पैडिंग चारों तरफ के लिए हंड्रेड दी हुई है, ठीक है। तो हंड्रेड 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 हंड्रेड, तो दो सौ हो गया, और दस और दस ही, तो टोटल साइज़ इसका हो गया दो सौ बीस। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो मैं बॉर्डर हटाता हूँ, अभी छोटा हो जाएगा थोड़ा सा, ठीक है। अब मैं इसको वापस करता हूँ, अब अगर थोड़ा बढ़ा देते हैं तो ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा, अब एकदम साइज़ बढ़ जाएगा, ठीक है। तो box-sizing border-box के केस में अगर पैडिंग का साइज़ आपने टोटल विड्थ से ज़्यादा बढ़ा दिया है तो वो पैडिंग के अकॉर्डिंग और बॉर्डर के अकॉर्डिंग चलने लग जाएगी, उन दोनों के, दोनों को मैच करके जो भी साइज़ आएगा वो कैलकुलेट होगा। बट अगर आप नहीं करते हो ऐसा और आपने बॉर्डर और पैडिंग का साइज़ जो है वो टोटल विड्थ से कम बनता है, तो वो जितना भी साइज़ है वो उसी विड्थ के अंदर कैलकुलेट होगा। क्लियर है? होप आपको ये बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो इसमें कुछ ज़्यादा कुछ खास नहीं था, इसकी आप एक बार प्रैक्टिस कर लो तो आपको box-sizing और content-box में और अच्छे डिफरेंस पता लग जाएगा। और मैं कुछ क्वेश्चंस डिस्क्रिप्शन में डालता हूँ, अगर आप वो देख लो तो इंटरव्यू में आपको ज़्यादा अच्छे से मदद मिल जाएगी, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, thank you so much.